Hindi Club में फिर से आपका एक बार स्वागत है। ये वीडियो विशेष रूप से नए शिक्षकों के वेतन से संबंधित है। आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आप 11 से 12 में शिक्षक बनते हैं तो आपको कितनी सैलरी मिलेगा, यानी कितना पैसा आपको मिलेगा प्रति मंथ। इसमें देखा जाए तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि 15 प्रतिशत वृद्धि जो हुआ है उसको हमने इंक्लूड किया है, क्योंकि अब मिलना ये स्टार्ट हो गया है और डीए इस समय जो मिल रहा है वो इकतीस प्रतिशत है। और डीए के बारे में एक और चीज बता दें कि महँगाई भत्ता के अनुसार वृद्धि ये हो सकता है, आगे बढ़ सकता है। इसमें देखा जाए तो स्केल पहले से आप जानते हैं कि स्केल जो है शिक्षकों के लिए बिहार गवर्नमेंट ने क्या रखा है, बावन सौ से लेकर बीस हजार दो सौ है। स्टार्टिंग इसका बावन सौ से है, इसलिए हमने स्टार्टिंग में क्या लिखा है, बावन सौ लिखा है। दूसरा ग्रेड पे, ग्रेड पे हमने जीरो क्यों लिखा है, क्योंकि प्रथम दो साल बिहार गवर्नमेंट ग्रेड पे नहीं देता है, इसलिए हमने ग्रेड पे में जीरो लिखा है। ग्रेड पे आपको फिर से बताते चले कि एक से पांच में दो हजार है, छह से आठ हो या नौ से दस में शिक्षक बनने ग्रेड पे आपको चौबीस सौ मिलता है, ग्यारह से बारह में शिक्षक बनते हैं तो आपको ग्रेड पे कितना मिलता है, अट्ठाईस सौ मिलता है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगला जो है वो सेवन पे स्ट्रक्चर है। सेवन पे स्ट्रक्चर के अनुसार 2.57 से गुणा होता है, यानी ये दोनों जो है बावन सौ और ये जीरो जो है अगर ग्रेड पे मिलता है तो ग्रेड पे इसमें जुड़ जाता है और जुड़ने के बाद 2.57 से गुणा होता है। जब दोनों को गुणा करेंगे 2.57 से तो बेसिक सैलरी जो हो जाएगा तेरह हजार तीन सौ चौंसठ रुपये हो जाते हैं। कोई चौंसठ, पैंसठ, छियासठ, सड़सठ ये सब नहीं लिखा जाता है, इसको एक राउंड फिगर में लिखा जाता है। राउंड फिगर आपका हो गया बेसिक सैलरी का तेरह हजार तीन सौ सत्तर, दस डिजिट तक राउंड लेके चला जाता है। को पहले का ये पेमेंट था, बेसिक सैलरी जो था तेरह हजार तीन सौ सत्तर था, अभी फिलहाल पंद्रह प्रतिशत वृद्धि हो गया है। तो तेरह हजार तीन सौ सत्तर का निकालेंगे तो वृद्धि जो हुआ है पंद्रह प्रतिशत वो दो हजार छह रुपये होते हैं, यानी तेरह हजार तीन सौ सत्तर का छह परसेंट, पंद्रह प्रतिशत निकालेंगे तो दो हजार छह रुपये होते हैं। अब तेरह हजार तीन सौ सत्तर और दो हजार छह दोनों को जोड़ेंगे तो ये बेसिक सैलरी अभी का बन जाएगा। वैसे तो जोड़ा जाएगा तो ये लगभग छिहत्तर के करीब में आएंगे, लेकिन फिलहाल आपको बता दें कि छिहत्तर, सतहत्तर, अठहत्तर नहीं लिया जाता है, ये डायरेक्ट दस डिजिट तक चला जाता है, इसलिए ये राउंड फिगर में बेसिक सैलरी हो जाता है राउंड अप में पंद्रह हजार तीन सौ अस्सी, पंद्रह हजार तीन सौ अस्सी। और ये प्रत्येक साल जो ये बेसिक है इसी का तीन प्रतिशत हमेशा वृद्धि होता है प्रत्येक से, यानी पंद्रह हजार तीन सौ अस्सी हुआ तो इसमें तीन प्रतिशत निकाला जाएगा, जितना होगा वो अगले साल का हो जाएगा, फिर अगले साल का होगा, इसी तरह ये बढ़ते हुए जाता है। तो अगर आप शिक्षक बनते हैं, नियोजित शिक्षक, तो इस तरीके से आपका बेसिक कोई पूछेगा आपका कितना है, तो इस समय अगर आप शिक्षक बनने को पंद्रह हजार तीन सौ अस्सी रुपये आपको बेसिक मिलेगा। इसके बाद डीए दिया जाता है, डीए इकतीस प्रतिशत है और इसका पंद्रह हजार तीन सौ अस्सी का इकतीस प्रतिशत निकालेंगे तो ये हो जाता है चार हजार सात सौ अड़सठ रुपये। इसके बाद एचआरए दिया जाता है, एचआरए आपका चार परसेंट हम लिए हैं, एचआरए आपका चार प्रतिशत दिया जाता है, आठ प्रतिशत दिया जाता है, सोलह प्रतिशत भी दिया जा सकता है। इसके साथ ही किसी ने पूछा था कि सर एचआरए कैसे बढ़ता है, मतलब कितना बेसिक के अनुसार बढ़ता है। बिहार में ऐसा कुछ अभी तक मुझे देखने को रूल नहीं मिला है, लेकिन फिलहाल सेंट्रल गवर्नमेंट के पास ये रूल है, उन्होंने फिक्स रखा है कि इतना डीए वगैरह हो जाएगा तो इतना एचआरए हो जाएगा, ये सारी चीज़ फिक्स है वहाँ पे। लेकिन बिहार गवर्नमेंट में हमने नहीं देखा है, क्योंकि ये पहले से ही हम देख रहे हैं एचआरए जो है, हाउस रेंट अलाउंस जो है, ये बढ़ना चाहिए वैसे, लेकिन फिलहाल यही दिया जा रहा है तो इसलिए हमने ये रखा है। अगर आप चार प्रतिशत यानी गांव एरिया में बनते हैं तो चार प्रतिशत दिया जाएगा। अगर जिला में, शहर आप जानते हैं ना कि शहर कौन सा है, तो ये शहर अगर होता है तो ये आठ प्रतिशत दिया जाएगा। महानगर में जाते हैं, महानगर को बिहार में एक ही है, पटना में अगर बनते हैं तो सोलह प्रतिशत दिया जाएगा। अब आप सोचेंगे कि चार प्रतिशत को निकला हुआ है छः सौ पंद्रह, अब आठ प्रतिशत कैसे निकालेंगे, तो आठ प्रतिशत के लिए इसको दुगुना कर देंगे, छः सौ पंद्रह और प्लस छः सौ पंद्रह तो आठ प्रतिशत निकल जाएगा। छः सौ पंद्रह, छः सौ पंद्रह कितना हो गया, छः दूनी बारह, बारह सौ तीस। इसी तरह महानगर सोलह प्रतिशत को बारह सौ तीस, अब प्लस बारह सौ तीस का बारह दूनी चौबीस सौ साठ, का महानगर का कितना हो गया चौबीस सौ साठ, शहर का कितना हो गया को बारह सौ तीस, और गांव का हमने लिखा है छः सौ पंद्रह। जो गांव एरिया में बनेंगे, रूरल क्षेत्र में जो बनेंगे, उन्हें मिलेगा छः सौ पंद्रह रुपये। अर्बन का आपका आठ है, इसी तरह आप देख सकते हैं। अब इसके बाद मेडिकल सभी को फिक्स है, एक हजार रुपये मिलते हैं। एसपीएल में क्या हुआ है, एसपीएल में थोड़ा सा अलग करने के लिए इन्हें पंद्रह सौ रुपये दिए जाते हैं, आ, मतलब ऑन ट्रेंड को दिए जाते हैं। देखिए इस बार जो है सभी लोग ट्रेंड है, ट्रेंड को इन्हें तो ग्रेड पे से शुरुआत करना चाहिए, लेकिन ऐसा मतलब कोर्ट वगैरह में मामला है, जीत है, अवमानना दायर किया जाएगा, ये किया जाएगा, तो वो अलग प्रोसेस है। फिलहाल जो दिया जा रहा है वो हम आपको बता रहे हैं। पंद्रह सौ एस पी एल हो गया टोटल, अगर इसको जोड़ा जाए, इसको यहाँ से इसको जोड़ा जाए पंद्रह सौ तक, तो ये हो जाते हैं तेईस हज़ार दो सौ तिरसठ रुपये, जिसमें ईपीएफ डिडक्ट होगा अठारह सौ रुपये। ईपीएफ भी आपका क्या होना चाहिए, आपका बारह प्रतिशत कटना चाहिए सैलरी का, बेसिक का, और गवर्नमेंट को भी इतना जमा करना चाहिए। फिलहाल गवर्नमेंट का रूल बहुत पहले हमने एक वीडियो में समझाया था कि वो लगभग बारह सौ कुछ रुपया जमा करती है, फिर ईएसआई में जमा करती है, तो टोटल लेके वो भी अठारह सौ जमा करती है, लेकिन ईएसआई वगैरह में कटता है, फिर डेढ़ सौ इसमें इंश्योरेंस वगैरह में कटता है, तो छोड़िए वो सब। इफ़ डिडक्ट होता है वैसे अठारह सौ रुपये को इन हैंड, इसको घटा देंगे तो इन हैंड सैलरी यानी आपको कितना सैलरी मिलेगा, तो इक्कीस हज़ार चार सौ तिरसठ रुपये मिलेंगे। अगर ग्यारह बारह में शिक्षक बनते हैं तो आपको पहला पेमेंट इक्कीस हज़ार चार सौ तिरसठ रुपये मिलेंगे, उसके बाद नेक्स्ट मंथ में यही मिलेगा इक्कीस हज़ार चार सौ तिरसठ रुपये। और इसके बाद दो इंक्रीमेंट होगा, यानी तीन तीन परसेंट दो साल तक बढ़ेगा, को इसका निकाल लीजिएगा पंद्रह हज़ार तीन सौ लगभग कितना अस्सी था ना, अस्सी का तीन परसेंट निकालिएगा, फिर उसके अगले मंथ तीन साल निकालेगा, ये दो मंथ का सैलरी लगभग यही रहेगा, थोड़ा सा बढ़ेगा। अब आगे बढ़ते हैं, मान लीजिए अगर आपको ग्रेड पे दिया जाता तो आपको कितना सैलरी मिलता ये भी आपको जानना चाहिए। साथ में आपको बताते चले, किसी ने प्रश्न पूछा था कि सर जो पेमेंट है अगर हम शिक्षक बनते हैं तो कितने दिनों के बाद मिलेगा पेमेंट, तो ये पेमेंट आपको चार पाँच छः मंथ मैक्सिमम एक साल डेढ़ साल तक मिल सकता है। स्टार्टिंग में तुरंत ज्वाइन हुए दो मंथ पे आप चाहिएगा कि पेमेंट मिल जाए तो ऐसा मुझे नहीं संभव लगता है। अगर गवर्नमेंट दे दे तो अच्छी बात है, पॉजिटिव रहना चाहिए, लेकिन छः मंथ एक साल तक जरूर पैसा अपने पास रखिएगा। फिलहाल आगे बढ़ते हैं और आगे देखते हैं। ये देखा जाए तो ये ग्रेड पे है, ग्रेड पे 2800 का मिलेगा। एलेवन ट्वेल्थ में टीचर बनेंगे तो ये छठे चरण के जो शिक्षक एलेवन ट्वेल्थ में बनेंगे उनसे संबंधित हो जा रहा है। और फिलहाल जो एस्टेट 2019 के अभ्यर्थी हैं जो जानना चाहते हैं तो एस्टेट 2019 के अभ्यर्थी को सातवें चरण के लिए इंतजार करना है। सर्टिफिकेट के लिए भी वो फाइट कर रहे हैं, अभी देखिए क्या कुछ होगा उसके बारे में बताया जाएगा। एक पीआईएल का भी सुनवाई हुआ है, उसमें समय मांगा गया है कि जो भी विशेष अपडेट होगा वो आपको बताया जाएगा। फिलहाल आप सैलरी देख रहे हैं, कोई इसमें स्केल आपका वही है सेम बावन सौ का, और ग्रेड पे इलेवन ट्वेल्थ का कितना है अट्ठाईस सौ का है। सेवन पे स्ट्रक्चर 2.57 से गुणा हो जाएगा, ये दोनों जुटेगा और 2.57 से गुणा होगा तो ये हो जाएगा बीस हज़ार पाँच सौ साठ रुपये। और इसके बाद बेसिक सैलरी राउंड अप में हो जाएगा बीस हज़ार पाँच सौ साठ रुपये। इसके बाद पंद्रह प्रतिशत वृद्धि होगा को ये तीन हज़ार चौरासी रुपये होते हैं। तीन हज़ार चौरासी रुपये के बाद बेसिक सैलरी राउंड अप करेंगे तो तेईस हज़ार छः सौ पचास रुपये। ये इंडेक्स में भी देखेंगे तो मिल जाएगा बेसिक सैलरी तेईस हज़ार छः सौ पचास रुपये, ये पंद्रह प्रतिशत वृद्धि के बाद होता है। इसके बाद डीए जो है इकतीस प्रतिशत निकालेंगे सात हज़ार तीन सौ बत्तीस रुपये, एच आर ए हो गए नौ सौ छियालीस रुपये। अब ये गांव एरिया के लिया है हमने, शहर और महानगर का आप देख लीजिएगा, दुगुना करते जाइएगा। मेडिकल है एक हज़ार रुपये, ये आपका एच आर ए था, और मेडिकल एक हज़ार रुपये। एस पी एल आपको नहीं मिलेगा क्योंकि आपको ग्रेड पे मिलता है कि एस पी एल नहीं मिलता है। इसके बाद टोटल जो हो जाता है बत्तीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस रुपये हो जाते हैं, जिसमें ई पी एफ डिडक्ट होगा अट्ठारह सौ रुपये और आपको सैलरी मिलेगा इकतीस हज़ार एक सौ अट्ठाईस रुपये। इकतीस हज़ार एक सौ अट्ठाईस रुपये ये आपको सैलरी मिलेगा दो साल के बाद। अगर आ, मतलब जो रूल है अभी तक के जो रूल है वो फॉलो होंगे तो दो साल के बाद यही सैलरी आपको मिलेगा इकतीस हज़ार एक सौ अट्ठाईस रुपये दो साल के बाद। प्रथम साल हमने आपको बता दिया, प्रथम साल फिर देखना चाहें तो देख सकते हैं। आ, मतलब जो अभी रूल चल रहा है उस हिसाब से इक्कीस हज़ार चार सौ तिरसठ रुपये मिलेंगे। उसके बाद दो साल के बाद आपको मिलेंगे इकतीस हज़ार एक सौ अट्ठाईस रुपये। अब ये हो सकता है कि इसमें भी डायरेक्ट थर्ड इंडेक्स में ले ले। इंडेक्स क्या है आपको फिर से समझा दें। इंडेक्स जब भी चर्चा करेंगे समझिएगा साल है वो, एक दो तीन, थर्ड इंडेक्स मतलब तीसरे साल के अनुसार दो इंक्रीमेंट मिल जाए तो तीसरे साल के अनुसार कितना सैलरी होना चाहिए वो भी हम आपको बता दे रहे हैं। लेकिन फिलहाल जो ग्रेड पे दिया जाता है तो स्टार्टिंग से ही शुरुआत किया जाता है। फिलहाल उसको भी दिखा देते हैं कि अगर उस अनुसार इस पे भी केस वगैरह चल रहा है उस अनुसार आपको कितना सैलरी मिलेगा अगर दो ग्रेड आ, मतलब इंक्रीमेंट होता है तो। चलिए इसमें भी देखिए स्केल बावन सौ अट्ठाईस सौ ग्रेड पे 2.57 से गुणा हुआ बीस हज़ार पाँच सौ साठ हुआ, बीस हज़ार पाँच सौ साठ यहाँ पे भी लिखा गया क्योंकि ये राउंड अप में है। अब यहाँ पे पंद्रह प्रतिशत वृद्धि हुआ तो तीन हज़ार चौरासी रुपये को ये हो गए तेईस हज़ार छः सौ पचास रुपये। अब तेईस हज़ार छः सौ पचास का थर्ड ईयर बेसिक सैलरी निकाला जाए तो ये होते हैं पच्चीस हज़ार एक सौ रुपये, यानी तीन प्रतिशत निकाला एक साल का। फिर अगले साल क्या हुआ, तीन प्रतिशत निकाला। तो इस तरीके से निकालिएगा कि थर्ड ईयर में आपका पच्चीस हज़ार एक सौ होते हैं। डीए इसका निकाला जाए सतहत्तर इक्यासी होगा, एचआरए निकाला जाए तो एक हज़ार चार रुपये होंगे, मेडिकल देखा जाए तो एक हज़ार रुपये हो गए, एसपीएल आपको मिलेगा नहीं। वो टोटल इसको जोड़ा जाए तो ये हो जाते हैं चौंतीस हज़ार एक सौ पैंतालीस रुपये, जिसमें अठारह सौ रुपये डिडक्ट होंगे तो आपको इन हैंड सैलरी मिलेगा बत्तीस हज़ार तीन सौ पैंतालीस रुपये। तो एलेवन ट्वेल्थ में अगर आप शिक्षक बनते हैं तो आपको दो साल के बाद पेमेंट मिलना चाहिए बत्तीस हज़ार तीन सौ पैंतालीस रुपये, और नहीं मिलेगा तो आपको चार या पाँच साल के बाद आपको इतना सैलरी मिलेगा बत्तीस हज़ार तीन सौ पैंतालीस रुपये अगर आप शिक्षक बनते हैं तो। तो ये आपका जो भी पेमेंट स्ट्रक्चर था, एक एक चीज़ हमने आपको बता दिया है। आपको वन टू फाइव का भी हमने वीडियो बना के आपको दे दिया है, सिक्स टू एट का भी, नाइन टू टेंथ का भी वीडियो बना के दे दिया है, और ये एक लास्ट वीडियो बना बचा हुआ था एलेवन ट्वेल्थ का, वो भी वीडियो हमने आपको बना के दे दिया। और मुझे नहीं लगता कि आपका कोई डिमांड होना चाहिए। फिलहाल इसके अतिरिक्त अगर आप थर्ड फेज का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, थर्ड फेज का जो काउंसलिंग हो रहा है उससे संबंधित एक डॉक्यूमेंट वाला मैं वीडियो दे देता हूँ, फिर ज्वाइनिंग के बाद डॉक्यूमेंट वाला एक वीडियो दे देता हूँ, और दो वीडियो हो गए। और एक और वीडियो आपका देखता हूँ मैं आज जो आपका एक वेबसाइट बनाने के लिए कर रहे थे, को आज टाइम मिलता है, को ब्लॉग पे नहीं होता है, को मैं एक वेबसाइट दे देता हूँ। और एक और चैनल के बारे में मैं यहाँ बताते चलूँ कि बहुत डिमांड चल रहा था कि सर एडिटिंग कैसे होता है, बहुत सारा काम कैसे होता है, वो सारे काम आप स्टार्ट करवाइए, वीडियो कैसे बनता है, एडिटिंग कैसे होता है, कैसे क्या कुछ होता है, तो उसका भी मैं कोशिश कर रहा हूँ उसको भी स्टार्ट करने का। जो Hindi Club टेक चैनल है उस पर हम आगे काम नहीं कर पाए थे, दो या तीन ही वीडियो हैं, उस पर सब्सक्राइबर लगभग सात सौ आठ सौ से ऊपर हैं, लेकिन उस पर भी काम करना स्टार्ट करेंगे आज से, कोशिश कर रहे हैं। आप लोगों का दुआ होगा तो सब कुछ अच्छा रहेगा और आप लोग भी फ़ायदेमंद होंगे। और उसमें एडिटिंग वगैरह सारा चीज़ स्टेप बाय स्टेप चैनल कैसे बनता है वो सारा चीज़ आपको बताना है।
अब फिलहाल जरूर बताइए कि ईमेल वगैरह, ईमेल तो मेरे ख्याल से होगा ही क्योंकि बहुत सारे फॉर्म भर रहे हैं, तो मेरे, मुझे नहीं लगता कि ईमेल से स्टार्ट करना पड़ेगा, लेकिन फिलहाल मैं कोशिश करता हूँ कि सारा चीज़ स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊँ। एक ईमेल भी हमको बनाना है तो नहीं होगा तो वहीं से शुरुआत करेंगे। फिलहाल ये भी जरूर बताइएगा ये वीडियो आपको कैसा लगा और किस तरह के वीडियो चाहिए ये भी जरूर बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक देखते रहे, बने रहे Hindi Club पे। धन्यवाद, बाय बाय।
सब्सक्राइब कीजिए Hindi Club को, दबाइए इस बेल आइकॉन को ताकि हमारा वीडियो आपको मिले सबसे पहले। शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इसका लाभ उठा सके। ये सब बिल्कुल फ्री है।